Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम सेवन्थ DECEMBER का INDIAN EXPRESS डिस्कस करेंगे। If you are liking this analysis then please like share and subscribe. यहाँ पर नागालैंड में जो काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन है वो उसमें कुछ मिस्टेक एंड आइडेंटिटी की वजह से यहाँ पर जो काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन है उसमें यहाँ पर सिविलियंस की जान चली गई, तो उसके लिए यहाँ पर एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बना दी गई है जो कि यहाँ पर तीस दिनों के अंदर अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगी। अब इसकी वजह से ये जो इंसिडेंट हुआ इसकी वजह से यहाँ पर जो पीस अकॉर्ड साइन होने वाला था उसके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा वो हम डिस्कस करेंगे एक्सप्लेन पेज पर। नेक्स्ट न्यूज़ हम डिस्कस करते हैं तो रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन इंडिया आए हुए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर अफगानिस्तान की सिचुएशन के ऊपर यहाँ पर चिंता जताई गई है और इंडिया और जो रशिया है वो कोऑपरेट करेंगे फाइट अगेंस्ट टेररिज्म में, ड्रग ट्रैफिकिंग में एंड ऑर्गेनाइज क्राइम। तो यहाँ पर इन तीन सेक्टर्स में जो इंडिया और रशिया वो कोऑपरेट करेंगे fight against terrorism, drug trafficking and organise crime. इसके अलावा जो छः लाख ए के टू जीरो थ्री राइफल्स हैं वो यहाँ पर जॉइंट वेंचर के अंदर यहाँ पर अमेठी उत्तर प्रदेश के अंदर मैन्युफैक्चर की जाएंगे। तो two countries signed a contract for the manufacture of nearly six lakh A K two zero three rifles. इसके अलावा जो यहाँ पर मिलिट्री लॉजिस्टिक्स सपोर्ट एग्रीमेंट होने वाला था उसको अभी पुट ऑफ कर दिया गया फॉर सम टाइम। तो यहाँ पर जो reciprocal military logistics support agreement होने वाला था वो नहीं हुआ है। बाकी यहाँ पर छः लाख ए के टू जीरो थ्री राइफल्स मैन्युफैक्चर की जाएंगी अमेठी उत्तर प्रदेश में। अभी देखा जाए तो यहाँ पर जो मॉस्को है वो बीजिंग की साइड ज़्यादा हो गया है, जो इंडिया है वो यूएस की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड हो गया है। इसी बीच में हमने रशिया से एस फोर हंड्रेड वाली डील भी जो है एस फोर हंड्रेड की यहाँ पर डिलीवरी शुरू हो गई। यहाँ पर अमेरिका ने बोला था सैंक्शंस लगा देगा अमेरिका ने, लेकिन सैंक्शंस नहीं लगाए हैं। तो इस वजह से इंडिया को अपने रिलेशंस को यहाँ पर बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। तो Russian delivery of the S four hundred missile system to India is also taking place at a time when India is in a face off with China along the L A C. बाकी चाइना के साथ एल ए सी के अलोंग जो सिचुएशन है वो अभी भी बनी हुई है। आगे चलते हैं, ये मैंने आपको बता दिया ए के टू जीरो थ्री यहाँ पर मैन्युफैक्चर की जाएगी अमेठी उत्तर प्रदेश में। Two plus two ministerial meeting हुई है इंडिया रशिया के बीच में। तो इससे पहले सिर्फ तीन कंट्रीज़ के साथ ही हम यहाँ पर टू प्लस टू मीटिंग करते थे, तो वो था यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान। अब इस कैंप में रशिया भी आ गया, तो यहाँ पर हम चार कंट्रीज़ के साथ अब two plus two ministerial meeting कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो चाइना ने एग्रेशन कर रखा है तो उसके बारे में भी हमने बातचीत की। तो pandemic, the extraordinary militarisation and the expansion of armament in our neighbourhood and the completely unprovoked aggression. तो चाइना का जो इशू है वो भी हमने उठाया। बाकी इंडिया और रशिया ने साइन किया है agreement for military technology cooperation for the next decade. तो यहाँ पर military technology cooperation for the next decade के लिए यहाँ पर एग्रीमेंट साइन किया है। उसके अलावा यहाँ पर जो जॉइंट मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी स्पेयर पार्ट्स की इंडिया में, तो joint manufacturing in India of spare parts. तो यहाँ पर जो भी रशियन ओरिजिन आर्म्स है उनकी मेंटेनेंस के लिए स्पेयर पार्ट्स की तो ज़रूरत पड़ती है, तो स्पेयर पार्ट्स की जो यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग है वो इंडिया में की जाएगी ताकि जो मेक इन इंडिया प्रोग्राम है उसको यहाँ पर थोड़ा बढ़ावा मिल सके।
और भी यहाँ पर बहुत सारे एग्रीमेंट साइन किए गए हैं, those related to defence, space, finance, power, scientific research and health among others. बाकी यहाँ पर जो रेसिप्रोकल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट है वो साइन नहीं हो पाया, उसको पुट ऑफ कर दिया गया फॉर सम टाइम। बाकी जो यूक्रेन की सिचुएशन उसके बारे में भी हम एक्सप्लेन सेक्शन में पढ़ेंगे। बाकी यहाँ पर फर्स्ट पेज पे कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने सिविक पोल्स, महाराष्ट्र में सिविक पोल्स होने वाले थे, तो उसमें ओबीसी की जो रिजर्व सीट्स है उसमें जो इलेक्शंस होने वाले थे उनके ऊपर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने होल्ड लगा दी है। तो Supreme Court on Monday put on hold elections to seats reserve for OBC in the upcoming local body polls. अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने इसलिए होल्ड लगा दी है क्योंकि ये जो 27% रिजर्वेशन किया गया था वो किसी भी डेटा के बेसिस पर नहीं किया गया था। तो अप टू 27% जो कोटा दिया गया था ओबीसी को इन लोकल बॉडीज, उसके लिए यहाँ पर कोई भी डेटा कलेक्ट नहीं किया गया था। तो the task of collecting empirical data of backwardness has not been completed so far. तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट में बोला था कि डेटा कलेक्ट करना आपको एक कमीशन बनानी है, जो कि नहीं की गई। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो बेंच ने पॉइंट आउट किया that its decision in the Vikas Kishan Rao Gawali versus state of Maharashtra had noted the triple test. तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला था एक ट्रिपल टेस्ट करने की ज़रूरत है, पहले आपको एक कमीशन बनाने की ज़रूरत है, फिर कमीशन बताएगी कि कितनी बैकवर्डनेस है उसके प्रोपोर्शन में आपको यहाँ पर रिजर्वेशन की देने की ज़रूरत है, और ये जो रिजर्वेशन है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन ऐसा कोई भी डेटा कलेक्ट नहीं किया गया और यहाँ पर जो महाराष्ट्र में ट्वेंटी सेवन परसेंट रिजर्वेशन दे दिया गया in the local body polls, जिसकी वजह से यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये जो सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन के अगेंस्ट यहाँ पर जो भी इलेक्शन होने वाले थे उनके ऊपर होल्ड लगा दिया। आगे हम चलते हैं, इस पेज पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। अब यहाँ पर जो नागालैंड में ये botched up counter insurgency operation हुआ उसकी वजह से पीस प्रोसेस के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा, इन सारी बातचीत हुई। बाकी यहाँ पर आफ्सपा को रिपील करने की बात की गई है। तो यहाँ पर बात की गई जो armed forces special powers act जो लगा हुआ है नागालैंड में, इसके अलावा इसको ऑल टुगेदर जो आफ्सपा है इसको रिपील कर देना चाहिए। बाकी यहाँ पर जिन भी फैमिलीज उनको कॉम्पनसेट करने की बात की गई तो यहाँ पर जो स्टेट गवर्नमेंट है वो शायद पाँच लाख रुपए देगी और यहाँ पर जो यूनियन गवर्नमेंट है वो शायद ग्यारह लाख रुपए देगी। बाकी जो नेगोशिएशन है वो काफ़ी टाइम से चल रहे हैं, पच्चीस सालों से चल रहे हैं, लेकिन अब वो जो नेगोशिएशन हैं बेसिकली होने ही वाले थे। अब वो नेगोशिएशंस हो पाएंगे नहीं हो पाएंगे इस इंसिडेंट के बाद, वो देखने वाली बात है। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर एक बिल लेकर आया गया था, national institute of pharmaceutical education and research bill 2021। अब इसके अंतर्गत यहाँ पर जो छः इंस्टीट्यूशंस हैं उनको यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस बना दिया गया। तो bill aimed at providing status of institution of national importance to six new N I P E R at Ahmedabad, Guwahati. अब ये लोकेशंस है। अब इसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पर जो इंस्टीट्यूशंस ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस बना दिया गया उसकी वजह से यहाँ पर इनको ज़्यादा ऑटोनॉमी मिलेगी। तो ऑटोनॉमी की वजह से यहाँ पर ज़्यादा रिसर्च होगा, ज़्यादा डेवलपमेंट होगा और अकाउंटेबिलिटी भी ज़्यादा होगी। बाकी यहाँ पर प्रोडक्ट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम जो है उसको यहाँ पर फार्मास्यूटिकल सेक्टर में भी यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। तो Mandaviya said that the government has approved a productive linked incentive scheme of rupees fourteen thousand crore to ensure the manufacturing of fifty one active pharmaceutical ingredients. तो इंडिया में एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स को पुश देने के लिए यहाँ पर फार्म जो प्रोडक्टिव लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है उसको यहाँ पर फार्मास्यूटिकल सेक्टर्स में भी आगे बढ़ा दिया गया है। आगे हम चलते हैं। अब एन डी पी एस एक्ट जो है, तो N D P S act में यहाँ पर 2014 में अमेंडमेंट किया गया था। अब यहाँ पर 2014 में जब अमेंडमेंट किया गया था तो इसीलिए अमेंडमेंट किया गया था ताकि मेडिकल नेसेसिटीज़ के लिए अगर नारकोटिक ड्रग्स की ज़रूरत है तो वो आसानी से मिल सके। तो ये अमेंडमेंट जब किया गया था तब उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर पीनल प्रोविजन को अमेंडमेंट नहीं किया गया। अब यहाँ पर पीनल प्रोविजन अमेंड नहीं किया गया तो उसकी वजह से यहाँ पर ड्राफ्टिंग एरर हो गया था। अब ड्राफ्टिंग एरर की वजह से अब यहाँ पर अमेंड किया जा रहा है, ये जो पीनल प्रोविजन है उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर अमेंड करने की कोशिश की जा रही है। जब यहाँ पर पीनल प्रोविजन को अमेंड किया जा रहा है तो ये रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से किया जा रहा है कि ऑफेंसेस जो 2014 से किए गए उसके बाद ये सब पर लागू होगा। तो अब इसका मतलब ये है क्रिमिनल एक्ट के लिए आप बैक डेट में जाकर किसी को पनिश करोगे और ये आर्टिकल 21 को वॉयलेट करता है। तो it also violate the fundamental rights in article 21 क्योंकि किसी को आप उस ऑफेंस के लिए यहाँ पर नहीं कर सकते पनिश जो कि उस डेट में उसके लिए लॉ था ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल 2014 में स्टीलिंग एक क्राइम नहीं है, लेकिन आप 2019 में एक ये लॉ लेकर आओ कि 2014 में जिसने भी स्टीलिंग की है या उसके बाद से किसी ने भी स्टीलिंग की है तो ये एक क्रिमिनल ऑफेंस होगा। तो बेसिकली आप यहाँ पर रेट्रोस्पेक्टिवली जाकर उसको एक ऑफेंस बना रहे हो, तो ये जो है ये आर्टिकल 21 को वॉयलेट करता है। आगे चलते हैं। अब टू प्लस टू समिट में चार डील साइन हुई हैं, तो एक तो मैंने आपको बता दी कि यहाँ पर टू प्लस टू जो फॉर्मेट है, इससे पहले हम यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ करते थे, अब हमने रशिया के साथ भी स्टार्ट कर दिया। दूसरी बात, यहाँ पर छः लाख ए के टू जीरो थ्री जो राइफल्स है वो जॉइंट वेंचर के अंदर यहाँ पर अमेठी उत्तर प्रदेश में बनाई जाएगी। बाकी मिलिट्री कोऑपरेशन हुआ है फोर दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो हज़ार इकतीस तक का। आगे चलते हैं। यहाँ पर जो तीन इंडियन फर्म्स है अमंग टॉप हंड्रेड आ चुकी हैं। ये रिपोर्ट किसने निकाली? तो सीपरी ने, Stockholm International Peace Research Institute. यहाँ पर नंबर वन पर अभी भी यूएस है। तो US has the highest number of companies in the top hundred world wide और इंडिया की यहाँ पर तीन कंपनीज हैं। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर आफ्सपा को हटाने की बात की जा रही है जब से नागालैंड में botched up counter insurgency operation हुआ है। तो 2004 में एक जीवन रेड्डी कमेटी बनाई गई थी। जीवन रेड्डी कमेटी का भी ये कहना था ये जो लॉ है ये हाईली अनडिजायरेबल है। उसके बाद यहाँ पर एआरसी कमीशन ने भी यही बोला कि इसको इंडोर्स किया कि हाईली अनडिजायरेबल है। तो administrative reform commission setup in 2008 endorse the stance. उसके बाद यहाँ पर एक कैबिनेट सब कमेटी बनाई गई। तो इसका मतलब ये हमें समझ आ रहा है कि यहाँ पर काफ़ी कमिटीज़ बनाई गई, जो कि कमिटीज़ का यही कहना है कि आफ्सपा को हटा देना चाहिए। अब आफ्सपा जो है वो यहाँ पर आर्म्ड फोर्सेस को स्पेशल पावर देता है पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए डिस्टर्ब्ड एरियाज। तो नागालैंड में जो आफ्सपा है लगभग पिछले 59 ईयर से लगा हुआ है। तो साइटिंग लॉ एंड ऑर्डर यहाँ पर हमेशा बोल दिया जाता है जो नागालैंड है वो डिस्टर्ब्ड एरिया है, और यहाँ पर डिस्टर्ब्ड एरिया के चलते यहाँ पर आफ्सपा लगा दिया जाता है, जिसके चलते यहाँ पर आर्मी को ज़्यादा पावर्स दे दी जाती है। तो स्पेशल पावर दे दी जाती है यहाँ पर आर्म्ड फोर्सेस को। तो ये बात की गई है जो आफ्सपा है उसको हटाया जाना चाहिए। तो यहाँ पर स्टेट ने बोला है कि पाँच लाख रुपए देंगे, और यहाँ पर जो यूनियन ने बोला है कि एक्स ग्रेशिया दिया जाएगा ग्यारह लाख का। इसके अलावा यहाँ पर जो भी फैमिली है विक्टिम की, तो उनके फैमिली मेम्बर में किसी को यहाँ पर एक गवर्नमेंट जॉब दी जाएगी। आगे चलते हैं। अब मार्जिनलाइजेशन जब भी आता है तो हमें ऐसा लगता है कि किसी पर्टिकुलर कास्ट को मार्जिनलाइज किया जाता है, लेकिन मार्जिनलाइजेशन उन सबके साथ हो रहा है जो कि नॉर्म से थोड़ा हट के काम करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो होमोसेक्सुअलिटी है तो होमोसेक्सुअलिटी नॉर्म नहीं है, तो यहाँ पर जो होमोसेक्सुअल लोग हैं उनको भी यहाँ पर मार्जिनलाइजेशन को झेलना पड़ता है। इसके अलावा जो विमेन है उनको यहाँ पर मार्जिनलाइजेशन के साथ सफ़र करना पड़ता है। तो supreme court judgments decriminalising homosexuality, तो यहाँ पर होमोसेक्सुअलिटी जो उसको डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया। इसके अलावा यहाँ पर permanent commission for women order किया गया, लेकिन उसके बाद भी जो लीगल स्टेटस है एलजीबीटी कम्युनिटी का, इसके अलावा जो विमेन का है वो इम्प्रूव नहीं हो पा रहा है। ऐसे जजमेंट्स के बाद भी यहाँ पर जो लीगल स्टेटस है वो इम्प्रूव नहीं हो पा रहा है, क्योंकि यहाँ पर विमेन होमोसेक्सुअल्स का यहाँ पर मार्जिनलाइजेशन हो रखा है। तो marginalisation not only occurs to members from the lower caste और specific races but to those who belong to a particular gender और identity with a specific sexual orientation और are not in other ways different from what is considered to be norm. तो नॉर्म से अलग यहाँ पर कोई भी होता तो हमेशा उसका मार्जिनलाइजेशन किया जाता है। आगे हम चलते हैं। अब ये आर्टिकल ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो था नहीं, when numbers hide. अब अकॉर्डिंग टू द ऑथर यहाँ पर जो एन एफ एच एस है, जैसे ये लोग डेटा कलेक्ट करते हैं तो वो डेटा जो है वो बेसिकली पूरे पॉपुलेशन साइज़ का रिप्रेजेंटेटिव नहीं होता है। अब यहाँ पर सेक्स रेशियो की बात की गई तो मैंने आपको बताया था संडे के न्यूज़पेपर में कि एन एफ एच एस जो है उसे ये पता चल रहा है जो सेक्स रेशियो है वो वन थाउजेंड ट्वेंटी फीमेल्स हैं पर थाउजेंड मेल्स। लेकिन अगर हम यहाँ पर सेंसस के डेटा से कंपेयर करें तो दो हज़ार ग्यारह के सेंसस डेटा ये कहता है जो कंट्री का सेक्स रेशियो है वो नाइन फोर्टी है। तो एन एफ एच एस से तो बहुत कम है ये डेटा। तो sex ratio that shows there at one twenty, one thousand twenty females for thousand males in the country, the ratio was nine ninety one. N F H S four में डेटा नाइन नाइन्टी वन था, N F H S three में यहाँ पर ये डेटा नाइन थाउजेंड था। तो अगर हम यहाँ पर सेंसस के डेटा से कंपेयर करें तो ये तो बहुत ज़्यादा सेक्स रेशियो दिख रहा है, अगर हम सेंसस से कंपेयर करें तो सिर्फ नाइन फोर्टी था। तो इतना ज़्यादा मिसमैच क्यों हो रहा है? तो such variations can't be explain in terms of sampling error margin. तो सिर्फ आप सैम्पलिंग एरर मार्जिन की वजह से इतना यहाँ पर गैप हो रहा है वो आप नहीं बोल सकते हो। Unfortunately the organisers of N F H S are not very forthcoming in explaining how households are selected. तो अभी यही नहीं पता है, जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है उन्होंने ये नहीं बताया कि वो यहाँ पर जो हाउस होल्ड्स हैं उनको कैसे सेलेक्ट करते हैं, तो ये उनको बताना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है कि वो ऐसा सैंपल सेलेक्ट करते हो जो कि यहाँ पर टोटल पॉपुलेशन का रिप्रेजेंटेटिव ना होता हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फोर का डेटा है जिसमें ये पता चला है fourteen point six percent of households were headed by females, लेकिन यहाँ पर सेंसस के डेटा से ये पता चलता है सिर्फ twelve percent of Indian households were headed by women. तो ये डेटा में इतना ज़्यादा गैप क्यों आ रहा है? तो बेसिकली ऑथर ने यही बोला कि डेटा में इतना ज़्यादा गैप आ रहा है तो एन एफ एच एस को यहाँ पर फोटर में एक, एक, एक नोट लिख देना चाहिए कि जो हमारे फिगर्स हैं वो यहाँ पर टोटल पॉपुलेशन के रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। तो we wish the I I P S had issued a caveat at least in a footnote that its sex ratio figures are unlikely to be valid for the total population. तो बेसिकली यहाँ पर ऑथर ने मेथडोलॉजी में कुछ यहाँ पर कमियाँ निकाली हैं कि यहाँ पर जो सैंपल साइज है वो पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये हम डिस्कस नहीं करेंगे। बाकी माई हिस्ट्री वर्सेज योर्स, अब पार्लियामेंट्री पैनल ने ये बोला है कि हिस्ट्री में जो हिस्ट्री टेक्स्ट बुक्स हैं उनको रीराइट करने की ज़रूरत है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ फ्रीडम फाइटर्स जिनको उतना स्पेस नहीं मिला है उनको यहाँ पर स्पेस देने की ज़रूरत है। जो डिस्टॉर्शंस अबाउट नेशनल हीरोज़ उनको यहाँ पर रिमूव करने की ज़रूरत है। इसके अलावा सारे एरास, किंगडम्स, इवेंट्स को यहाँ पर इक्वल वेटेज देने की ज़रूरत है। Ideological contestation over the teaching of history. अब हिस्ट्री जो है वो कभी बाइस फ्री या ट्रुथ नहीं हो सकती। लोग अपने एजेंडा के अकॉर्डिंग यहाँ पर हिस्ट्री लिखते हैं, तो हिस्ट्री कभी भी यहाँ पर बाइस फ्री और ट्रू नहीं हो सकती। तो there is no true और bias free history that exist out there waiting to be reclaimed by the exercise of right intentions. अगर नाइनटीन सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ में देखा जाए तब हिस्ट्री लिखी जाती थी तो वो हमेशा किंग्स के पर्सपेक्टिव से हिस्ट्री लिखी जाती थी, वो कभी भी यहाँ पर कॉमन मैन या मासेस के पर्सपेक्टिव से हिस्ट्री नहीं लिखी जाती थी। लेकिन नाइनटीन सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ के बाद ये ट्रेंड देखने को मिला, जो हिस्ट्रीज़ है वो यहाँ पर कॉमन मैन के पर्सपेक्टिव से लिखी जाने लगी, जेंडर और कास्ट के पर्सपेक्टिव से लिखी जाने लगी। तो there is also growing body of scholarship on regional histories and kingdoms. तो यहाँ पर अब रीजनल हिस्ट्रीज और किंगडम्स को भी उतनी ही इंपॉर्टेंस दी जाती है जितनी कि यहाँ पर बाकी किंगडम्स को दी जाती है। अब यहाँ पर एन सी ई आर टी और स्टेट हिस्ट्री बुक्स की अगर रिवीजन होता है तो बेसिकली इन्हीं बेसिक स्टैंडर्ड फ्रेमवर्क के बेसिस पर होना चाहिए कि यहाँ पर हम हिस्ट्री इस बेसिस पर लिखें कि उससे हमें ट्रू फैक्ट के बारे में पता चले। तो यहाँ पर हम कोशिश करें, मोस्ट तो यही कोशिश करें कि हमारे कोई भी वैल्यूज़ उसमें ना आए, लेकिन ऐसा कभी हो नहीं सकता कि वैल्यूज़ इंसान की ना आए। इंसान के कुछ अपने बाइसेस होते हैं जो कि अल्टीमेटली दिखते हैं उसकी राइटिंग्स में। अब यहाँ पर जो यूएसए है वो डेमोक्रेसी समिट होस्ट करेगा, तो समिट फॉर डेमोक्रेसी। अब समिट फॉर डेमोक्रेसी में इंडिया को तो इनवाइट किया, पाकिस्तान को इनवाइट किया, लेकिन यहाँ पर बांग्लादेश को इनवाइट नहीं किया, भूटान को इनवाइट नहीं किया, श्रीलंका को इनवाइट नहीं किया, और यहाँ पर पाकिस्तान को इनवाइट कर रखा है जहाँ पर जो आर्मी है वो काफ़ी बार कू कर देती है। अब जो डेमोक्रेसी है, इंडिया की डेमोक्रेसी को बहुत सारे इंडेक्सेस हैं जो कि यहाँ पर इंडिया की डेमोक्रेसी को अथॉरिटेरियन बोलते हैं। US based Freedom Houses freedom of the world index categorize करता जो इंडिया है वो यहाँ पर टोटली फ्री नहीं है, इंडिया यहाँ पर सिर्फ पार्टली फ्री है। जो स्वीडिश का यहाँ पर we dam है वो इंडिया को इलेक्टोरल डेमोक्रेसी कहता है, तो यहाँ पर इंडिया को इलेक्टोरल डेमोक्रेसी बोला जाता है, अथॉरिटेरियन बोला जाता है। इसके अलावा ह्यूमन राइट्स वॉलेशन होता है कश्मीर में, तो काफ़ी नेगेटिव टोन में आर्टिकल है कि ह्यूमन राइट्स वॉलेशन होता है कश्मीर में। इंडिया ने सबसे बड़ा बैन लगाया था, इंटरनेट बैन, जो कि म्यांमार ने आज तक सबसे बड़ा बैन लगाया था, हमने म्यांमार को भी पीछे छोड़कर यहाँ पर कश्मीर में सबसे बड़ा बैन लगा दिया। इसके अलावा यहाँ पर जो डिसेंट को यहाँ पर कर्ब करने की कोशिश की जाती है उनके ऊपर सिडिशन लगा दिया जाता है, यूएपीए लगा दिया जाता है। तो यूएपीए का यूज़ किया जाता है ह्यूमन राइट डिफेंडर्स जो हैं उनकी आवाज़ को दबाने के लिए। तो यहाँ पर जो समिट फॉर डेमोक्रेसी हो रही है, जो यहाँ पर यूएस होस्ट कर रहा है, ये यहाँ पर तीन ब्रॉड थीम्स के ऊपर हो रही है। पहला कि डेमोक्रेसी को कैसे डिफेंड करना अगेंस्ट अथॉरिटेरियनिज्म, इसके अलावा करप्शन को कैसे फाइट करना, और तीसरी बात यहाँ पर ह्यूमन राइट्स को कैसे रिस्पेक्ट करना है। तो यहाँ पर जो कंट्रीज़ हैं वो, वो भी अपने यहाँ पर स्पेसिफिक एक्शंस और कमिटमेंट्स बता सकते हैं कि ये सारी चीज़ें कैसे इंश्योर की जा सकती हैं।
बाकी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नहीं हमने डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि श्रीलंका का एक मैनेजर था जो कि यहाँ पर जनरल मैनेजर की तरह काम करता था पाकिस्तान में, तो उसको यहाँ पर ब्लैस्फेमी के एलिगेशंस के चलते उसको यहाँ पर जला दिया गया, जिसकी वजह से काफ़ी यहाँ पर अप्रोड देखने को मिला। यहाँ पर पाकिस्तान ने काफ़ी लोगों को अरेस्ट भी किया, श्रीलंका को उन्होंने बोला भी कि हम इसके अगेंस्ट एक्शन लेंगे। अब यहाँ पर ऑथर ने बेसिकली इस बारे में आर्टिकल लिखा है कि ब्लास्फेमी लॉ होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। तो according to the author even Quran के बेसिस पर भी अगर चलो तो यहाँ पर ब्लास्फेमी लॉ नहीं होना चाहिए और मॉडर्न नोशंस जो हैं क्रिमिनल जस्टिस के उसके अकॉर्डिंग तो होना ही नहीं चाहिए ब्लास्फेमी लॉ। तो यहाँ पर कुरान के कुछ वर्सेस की बात की गई है, हम देख लेते हैं। तो thus the Quran says that it is not for human beings to control fellow human beings' beliefs. It explicitly states that God has sent the Prophet to teach people God's message. The Prophet of Islam is not supposed to coerce or compel people or punish them for their beliefs. तो यहाँ पर प्रॉफिट ऑफ इस्लाम भी बेसिकली ये बोलते हैं कि किसी को आप कोर्स नहीं कर सकते, फोर्स नहीं कर सकते, लोगों को आप कंपेल नहीं कर सकते कि जो भी किसी बिलीफ के अगेंस्ट मानता है तो उसके लिए आप उसको पनिश नहीं कर सकते। तो यहाँ पर प्रॉफिट्स के लिए भी बहुत सारे ऐसे वर्ड्स का यूज़ किया गया था। Despite such abuse, nowhere does the Quran prescribe the punishment of lashes, death or any other physical punishment. तो यहाँ पर on the basis of Quran भी यहाँ पर ब्लास्फेमी लॉ नहीं होना चाहिए और यहाँ पर जो मॉडर्न नोशन है क्रिमिनल जस्टिस के उस, उसके अकॉर्डिंग तो यहाँ पर जो ब्लास्फेमी लॉ है वो नहीं ही होना चाहिए। जो ब्लास्फेमी है वो यहाँ पर एंशिएंट ग्रीस के टाइम यहाँ पर ब्लास्फेमी लॉ आए थे, जहाँ पर अगर गॉड्स के अगेंस्ट कुछ भी बोला जाता था या तो पीस को यहाँ पर डिस्टर्ब करने की कोशिश की जाती थी तो ब्लास्फेमी लॉ के अंतर्गत उसको सज़ा होती थी। आगे चलते हैं, यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। What now for Naga talks, तो यहाँ पर जो इंसिडेंट हुआ है नागालैंड में, तो the killing of over a dozen civilians in a botched Indian army operation in Mon district of Nagaland, तो उसकी वजह से यहाँ पर जो N S C N Isak Muivah के साथ जो सेंटर की टॉक्स चल रही है उसका क्या रिजल्ट आने वाला है। जो नागा नेशनल पॉलिटिकल ग्रुप्स हैं बेसिकली उनके साथ जो टॉक्स थी वो तो फाइनल हो चुकी थी। अब यहाँ पर जो मेन टॉक्स चल रही थी वो यहाँ पर N S C N I M के साथ ही चल रही थी। तो while significant number of Naga group से द टॉक्स हैव कंक्लूडेड, लेकिन जो N S C N I M की डिमांड थी वो ये थी कि यहाँ पर एक सेपरेट फ्लैग और कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए। अब जो सेपरेट फ्लैग और कॉन्स्टिट्यूशन की डिमांड वो यहाँ पर सेंटर नहीं मान रहा था। Given the public anger against the killings, अब किलिंग्स को लेकर यहाँ पर पब्लिक एंगर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो अब ये इंडिया वर्सेस नागालैंड हो गया है इस इंसिडेंट के बाद। तो इसकी वजह से देखने वाली बात है कि यहाँ पर जो पीस टॉक्स है उनका क्या अब रिजल्ट रहता है। इसके अलावा एक इशू यहाँ पर सॉवरेनिटी का था, तो N S C N Isak Muivah यहाँ पर 2015 में एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट साइन हुआ था। तो फ्रेमवर्क एग्रीमेंट में ये हुआ था India and Nagaland would share sovereign power and coexist as two entities. अब इसकी वजह से यहाँ पर जो एन एस सी एन को लगा, तो एन एस सी एन को लगा कि इस फ्रेमवर्क में सॉवरेन पावर की बात की गई, मतलब यहाँ पर उनका एक सेपरेट फ्लैग और कॉन्स्टिट्यूशन हो सकता है। लेकिन सेंटर ने बोला ऐसा कोई क्वेश्चन ही नहीं है कि हम उनको, तो centre said there is no question of granting sovereignty to a state within India. तो इंडिया के अंदर किसी स्टेट को हम सॉवरेनिटी ग्रांट करें तो उसके बारे में तो सवाल ही नहीं उठता है।
अब what is the problem with the F, यहाँ पर जो फ्रेमवर्क एग्रीमेंट है बेसिकली उसके जो वर्ड्स हैं वो बहुत ज़्यादा वेग हैं। उसमें बहुत बार बात की गई unique history and position, sovereignty lies with the people, sharing sovereign power. तो ये जो टर्म्स हैं ये बेसिकली हर कोई अपने अकॉर्डिंग इंटरप्रेट कर, कर सकता है। यहाँ पर सेंटर ने अपने अकॉर्डिंग इंटरप्रेट कर लिया और यहाँ पर एन एस सी एन ने अपने अकॉर्डिंग इंटरप्रेट कर लिया। एन एस सी एन ने ये इंटरप्रेट किया, यहाँ पर सॉवरेन पावर को शेयर करने की बात की गई, मतलब हमारा भी एक फ्लैग और कॉन्स्टिट्यूशन हो सकता है। फ्लैग और कॉन्स्टिट्यूशन 2015 में एक इशू नहीं था क्योंकि जम्मू कश्मीर एक स्टेट था इंडिया में जिसके पास अपना फ्लैग और अपना कॉन्स्टिट्यूशन था, लेकिन बाद में यहाँ पर जो जम्मू कश्मीर का भी अब अपना फ्लैग और अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, बेसिकली वहाँ पर भी उनका फ्लैग और उनका कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। तो ऐसे में नागालैंड को एक फ्लैग और कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट यहाँ पर सेंटर हो गया और यहाँ पर नागालैंड को बात की गई कि नहीं, उनको भी अपना फ्लैग और अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं मिल सकता है। तो ओनली आफ्टर द गवर्नमेंट, अब यहाँ पर ज़रूरत आ गई गवर्नमेंट को कि गवर्नमेंट को यहाँ पर लोगों को कन्विंस करना है कि भले यहाँ पर किलिंग्स हो गई लेकिन जो सेंटर है वो अभी भी डिस्कशन को रिज्यूम करने की पूरी कोशिश करना चाहता है। अब यहाँ पर एक च्युइंगम बनाई गई है जिसकी वजह से यहाँ पर जो SARS C O V two corona virus है उसका ट्रांसमिशन कम हो सकता है। यहाँ पर ए सी ई टी प्रोटीन की बात की गई है, ए सी ई टू की। तो chewing gum is laced with a plant grown protein which serves as a trap for the virus. तो यहाँ पर जो वायरल लोड है सलाइवा में वो इसकी वजह से कम हो जाता है, जिसकी वजह से हमें ट्रांसमिशन कम हो जाता है। तो इस न्यूज़ में मुझे आपको A C E two protein बताना, तो A C E two protein in humans is where the corona virus latches. तो जो कोरोना वायरस है वो यहाँ पर कौन से प्रोटीन के साथ बाइंड होता है, तो वो ए सी ई टू प्रोटीन के साथ बाइंड होता है, उसके बाद यहाँ पर वो सेल में एंटर करता है। तो ए सी ई टू प्रोटीन आपको पता होना चाहिए। बाकी यहाँ पर मैंने आपको बताया कि यूक्रेन के आसपास यहाँ पर रशिया ने बहुत सारे ट्रूप्स को डिप्लॉय कर दिया, लगभग नब्बे हज़ार ट्रूप्स को डिप्लॉय कर दिया है। और हो सकता है रशिया जो है वो यहाँ पर अगले महीने यहाँ पर यूक्रेन को इन्वेड भी कर दे। रशिया 2014 में यहाँ पर यूक्रेन से क्रीमिया ले भी चुका है। तो in 2014 Russia had shown it would not hesitate to take military action in Ukraine if it wanted. तो यहाँ पर जो रशिया उसने यहाँ पर क्रीमिया को एनेक्स कर लिया था यूक्रेन। अभी जो यूक्रेन है ये बेसिकली रशिया का ही पार्ट था पहले, जब सोवियत यूनियन हुआ करता था, लेकिन बाद में यहाँ पर जब सोवियत यूनियन का डिसइंटीग्रेशन हुआ तो यहाँ पर जो यूक्रेन है वो भी एक अलग कंट्री बन गया। अब यूक्रेन और रशिया हैं, उनकी काफ़ी कल्चरल एक्सचेंजेस हैं, कल्चरल, लिंग्विस्टिक और फैमिलियल लिंक्स हैं। अब यहाँ पर जो यूक्रेन है ये रशिया और वेस्ट के बीच में एक बफर का काम करता है। तो for many in Russian in the ethnically Russian parts of Ukraine, तो ये जो शेयर्ड हेरिटेज है काफ़ी इमोशनल इशू वाली बात है। यहाँ पर जो यूक्रेन है एक बफर का काम करता है between the Russia and the West. अब यहाँ पर बात की जा रही थी कि हम ये जो यूक्रेन है, यूक्रेन को यहाँ पर नेटो का पार्ट बना देते हैं। तो यहाँ पर रशिया इसके अगेंस्ट है कि यहाँ पर यूक्रेन को नेटो का पार्ट बिल्कुल नहीं बनाया जाना चाहिए। तो रशिया ने बोला है कि ऐसा कुछ मूव हुआ तो ये रेड लाइन हो जाएगा और ऐसा कुछ मूव हुआ तो यहाँ पर जो रशिया है वो यहाँ पर मिलिट्री एक्शन ले लेगा अगर यहाँ पर यूक्रेन को यहाँ पर नेटो का पार्ट बनाया गया। अब रशिया ने यहाँ पर 2014 में क्रीमिया को एनेक्स कर लिया गया था। उसके बाद annexation of Crimea gave Russia a military advantage in the region and boosted President Vladimir Putin popular ratings at home. अब यहाँ पर 2014 में जब क्रीमिया को एनेक्स किया था रशिया ने, तो उसके बाद यहाँ पर जो प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन है उनकी रेटिंग्स बहुत ज़्यादा हाई हो गई कि यहाँ पर हमने क्रीमिया को एनेक्स कर लिया। तो उसकी वजह से कभी-कभी यहाँ पर नेशनल सेंटिमेंट के चलते भी ऐसा कुछ कर दिया जाता है।
अब यूएस ने ये बोला है कि अगर ऐसा कुछ रशिया यहाँ पर एक्शन लेता है तो यहाँ पर रशिया के ऊपर हम और ज़्यादा सैंक्शंस लगा देंगे, लेकिन हो सकता है कि यहाँ पर जो रशिया है उसको सैंक्शन से ज़्यादा फर्क ना पड़े क्योंकि इतने सैंक्शंस तो पहले ही लगे हुए हैं। तो however the US president Joe Biden has made it clear that he is not prepare to give an any such assurance. This has resulted in a stand off with tens of thousands of Russian troops. तो यहाँ पर जो रशियन ट्रूप्स है वो इन्वेड कर सकते हैं। If diplomatic efforts to stop the invasion fail, अब यूएस और ईयू का यही कहना है कि हम और ज़्यादा सैंक्शंस लगाएंगे, लेकिन हो सकता है सैंक्शन से ज़्यादा फर्क ना पड़े। तो any kind of military action by the US और EU against Russia would precipitate a major crisis. अब इसके बाद यहाँ पर यूएस अगर कोई मिलिट्री एक्शन लेता है तो यहाँ पर एक तरीके से वॉर शुरू हो जाएगी। तो and has so far not been suggested by any of the parties involve. तो यहाँ पर यूएस ईयू सबका यही कहना है कि यहाँ पर किसी भी तरीके से जो यूएस है वो तो कोई मिलिट्री एक्शन ना ही ले। आगे चलते हैं, यहाँ पर ऑंग सान सू की है तो उनके अगेंस्ट और ज़्यादा उनका एक और केस में उनको और ज़्यादा जेल बढ़ा दी गई है। तो Aung San Suu Kyi the civilian leader of Myanmar, तो म्यांमार में यहाँ पर कू कर दिया गया। जब यहाँ पर म्यांमार जुंता ने कू कर दिया तो यहाँ पर जो उनकी लीडर थी उनको जेल में डाल दिया गया। तो trials for the various charges Suu Kyi faces have been described by the UN and foreign governments as politically motivated. अब यहाँ पर यूएन और फॉरेन गवर्नमेंट्स का बेसिकली यही कहना है कि यहाँ पर जो मिलिट्री है वो जानबूझकर कोशिश कर रही है कि कैसे ऑपोजिशन को यहाँ पर न्यूट्रलाइज किया जाए, इसके अलावा जो जनता रूल के अगेंस्ट ऑपोजिशन उसको कैसे कम किया जाए, जिसकी वजह से ये सब किया जा रहा है। अब यहाँ पर जो चाइना है वो रिलीजियस अफेयर्स को सिनिसाइज करने की कोशिश कर रहा है। मतलब ये है, सिनिसाइजेशन का मतलब ये होता है कि चाइनीज़ फॉर्म में बनाने की कोशिश कर रहा है। तो ये वर्ड है जो सिनिसाइजेशन मतलब चाइनीज़ की फॉर्म में बनाना। तो Chinese president Xi Jinping has called for further measures to tighten the state controls over religious affairs. तो बेसिकली जो चाइना है वो रिलीजियस अफेयर्स को कंट्रोल करने की कोशिश करेगा। यहाँ पर जो भी फेथ्स है उनका सिनिसाइजेशन होगा, मतलब चाइनीज़ के बेसिस पर उनको यहाँ पर रिफॉर्म किया जाएगा। तो यहाँ पर चाइना में देखें तो कितने रिलीजन है, तो ज़्यादातर तो यहाँ पर बुद्धिस्ट है, तो बुद्धिज्म यहाँ पर मेन रिलीजन है। इसके अलावा others included twenty million Muslims, thirty eight million Protestant Christians and six million Catholic Christians. तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा तो बुद्धिस्ट है, बाकी यहाँ पर सिनिसाइजेशन करने की ये लोग कोशिश कर रहे हैं। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर जो हॉस्पिटल्स हैं तो हॉस्पिटल्स को यहाँ पर कोई भी रेगुलेट नहीं करता, तो हॉस्पिटल सारे हॉस्पिटल का अपना डिफरेंट टैरिफ स्ट्रक्चर्स है। तो यहाँ पर I R D I का ये कहना है कि या तो सेपरेट रेगुलेटर होना चाहिए या तो I R D I को रेगुलेट करने दो हॉस्पिटल्स को, क्योंकि इनका बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट टैरिफ स्ट्रक्चर्स है, जिसकी वजह से यहाँ पर इनके चार्जेस कभी-कभी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो यहाँ पर ज़रूरत है या तो I R D I इनको रेगुलेट करे या तो उनके लिए एक कोई सेपरेट रेगुलेटर बना दिया जाए। Even as the General Insurance Council the representative body of thirty four general insurers in India, तो कोविड के टाइम यहाँ पर जनरल इंश्योरेंस बॉडी ने काउंसिल ने एक एडवाइजरी निकाली थी कि प्रपोज यूनिफॉर्म चार्जेस होने चाहिए कोविड ट्रीटमेंट के, लेकिन उसके बाद भी यहाँ पर हमें यूनिफॉर्म चार्जेस नहीं देखे कोविड ट्रीटमेंट में। कुछ कुछ हॉस्पिटल्स तो बहुत ज़्यादा चार्ज कर रहे थे एक पर्टिकुलर बेड के लिए। तो यहाँ पर बहुत ज़रूरत है टैरिफ स्ट्रक्चर्स को रेगुलेट करने के लिए, यहाँ पर I R D A regulate करे या तो एक नई बॉडी बना जाए। I hope आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आया। If you like the video then please like share and subscribe. Thank you and have a nice day.